हेलो स्टूडेंट्स वेलकम अगेंड तूडे वी आर गॉइंग तू स्टार्ट एक्सराइज 9.4 फ्रॉम धी एलिमेंट्स भी इससे पहले हमने 9.3 एक्सराइज कम्प्लीट के है उसी वडिया का लिंक आपको डेस्ट्रेशन वोक्स में मिल जाएगा स्टूडेंट आज एक बोथ ही बड़ा बिन है टीचर्स के लिए सो हैपी टीचर्स डे टू और माई कल पाज आप मेंसे भी बहुत सारे जो बच्चे हैं आगे चलके क्या बनेंगे टीचर बने की सोच रहे हों उनको भी हैपी टीचर्स डे टू अलों भी हम स्टार करते हैं हमारी एक्सरसाइज 9.4 इसमें कुछ फोर्मूले यहां पर यूज हूँ ठीक है डारेक्ट फोर्मूले यूज करके हम उनका इंटीग्रेशन करेंगे उनकोंसे फोर्मूले हैं जो हम इस अक्सरसाइज के अंदर यूज करने वाने हैं समस्पेसल इंटीग्र्ष दीएक्स अपॉन में x2 माइनस a4 अगर आपके पास इस टाइम को ली भी फोर्म हमें गीवन है dx अपोन में x square minus a square तो क्या आएगा इसका integration 1 by 2 a log x minus e अपोन में x plus a plus में c ठीक है? second है हमारे पास अगर यहां पर a square आगे आजाए हैं आपर a square minus में x square तो यह क्या आजाएगा 1 by 2 a log a plus x और नीचे क्या आजाएगा फिर minus याद रटने के लिए ठीक है अगर उपर plus है तो नीचे minus यहां पे hd था x minus a hd फिर नीचे x plus a third है dx अपोन में x square plus a square तो इसका हो जाएगा 1 by a 10 inverse x by a plus में c प्लस में c तो हम हर के अंदर ही करते हैं हर के इंदर indefinite integral के अंदर तो इसका क्या हो जाएगा अगर plus होगा तो 1 by a 10 inverse x by a plus c फिर अगर under root के अंदर हो d x अपोन में under root a square minus x square sin inverse x y a plus में c अगर a square minus x square under root के अंदर है student तो उसका direct हो जाता है sin inverse x y a plus c फिर अगर x square minus a square है या x square plus a square है तो यह लोग के अंदर जाएगा होगा लोग modulus of x plus में यह agitate similarly हब dx अपोन में integration of x square plus a square लोग लगे गए इसमें चाहे x square minus a square हो चाहे x square plus a square हो ठीक है तो लोग x plus में यह ट्रम agitate plus में c एक है लास्ट dx अपोन में x into under root x square minus a square हमारे पास secant inverse x का जो formula होता था उसका derivative 1 अपोन में x into में x square minus में 1 इस तरह से होता था यहापे क्या है dx अपोन x into under root x square minus a square तो यह वाली form secant के अंदर change होती है यह तो हमने derivative के अंदर भी पढ़ा है 1 by a secant inverse x y a plus में c तो यह जो formula है student 7 formulas जो हम exercise के अंदर use करेंगे direct और questions का integration करते है तो हम start करते है हमारे exercise 9.4 from the first question यह वेट the following integrals first time हमारे पास dx अपोन में 9 x square minus में 1 है तो यहापे हमारे बस formula क्या होते थे dx अपोन x square minus a square x square का coefficient 1 होता था तो यहापे हम क्या करेंगे x square का coefficient 1 बनाएंगे तो मेंस यहापे 1 by 9 ही आते हम को मा निकाल जाएंगे तो क्या आ गया है यहापे 1 by 9 dx अपोन में x square minus 1 by 9 हो जाएगा 1 by 9 dx अपोन में x square minus इसको 1 by 3 का whole square लिख सकते हैं यह क्या आ गया x square minus a square का integration dx अपोन x square minus a square अभी अभी हमने पढ़ा था क्या होता है 1 by 2a log x minus a modulus of x minus a upon x plus a plus में c तो यहाँ पे हम लिखेंगे using dx अपोन में x square minus a square 1 by 2a log x minus a upon x plus a plus में c a की value यहाँ पे क्या है 1 by 3 है a की value क्या है 1 by 3 then 1 by 9 into में 1 by 2a log x minus a x minus 1 by 3 और नीजे क्या जाएगा x plus 1 by 3 plus में c तो यह कितना आ गए है यहाँ पे 2 by 3 यहाँ पे cancel out हो जाएगा 1 by 6 log 3x minus 1 upon में 3x plus में 1 3 से 3 cancel out हो जाएगा तो answer क्या आ गया हमारे पास 1 by 6 into में log 3x minus 1 upon 3x plus में 1 plus में c देखो कितना easy है अगर formula आपको याद है तो direct हमें apply करना है ठीक है second करते हैं हम second के अंदर भी क्या है 1 by 4 हम पार ले लेंगे x square का coefficient 1 बनाएगे आप ए 1 by 4 हम पार लिया dx upon में यह 1 by 4 minus में x square इसको हम क्या लिख सकते हैं dx upon 1 by 2 का whole square minus में x square तो यह कौन से form बनगे dx upon a square minus x square वाली कौन सा formula लगाएंगे हम using dx upon a square minus x square किसकी equal to होता है 1 by 2 a log यह उल्टा हो जाता है यहाँ पे a minus x है तो a plus x फिर नीचे a minus x plus में c तो यहाँ पे 1 by 4 1 by 2 a a means 1 by 2 है न a की value क्या है यहाँ पे 1 by 2 है 1 by 2 a log a plus x 1 by 2 plus x 1 by 2 minus में x और plus में क्या आ गया c solve out करते हैं यह cancel out हो गया 1 by 4 लोग 1 plus में 2x नीचे 2 आएगा नीचे से 2 cancel out 1 minus में 2x plus में c it is the required integration of the d1 function ठीक है 1 by 6 log 3x minus 1 upon 3x plus 1 2nd का है 1 by 4 log 1 plus 2x upon 1 minus में 2x का modulus plus में c next part करते हैं student third integration of dx upon 9 plus 25 x square ठीक है तो यहां पे 25 को हमने बार लेना पड़ेगा ठीक है तो third part है हमारे पास i equal to dx upon में 1 by 25 में बार लिया 9 by 25 plus x square बने बार लेना 25 से डिवाइड करने पे ठीक है तो यहां पे आगया 1 by 25 dx upon इसको हम किसका whole square लिख सकते हैं 3 by 5 का whole square plus x square अब यहां पे कौन सा formula दिख रहा है student हमें dx upon में x square plus a square वाद यह क्या होता है 1 by a 10 inverse x by a plus में c integration क्या होता है x square by a square 1 by x square plus a square का 1 by a 10 inverse x by a plus में c यहां पे a की value क्या है 3 by 5 यहां पे आगया 1 by 25 ठीक है तो यह क्या आगया 1 by a करेंगे तो 3 by 5 10 inverse x by a a means 3 by 5 plus में c यह कितना आगये यहां पे 1 by 15 na 10 inverse यह 5 उपर जाएगा तो 5x अपोन में 3 plus में c it is the required integration of the given function यानि कि 1 by 15 क्या है यह 1 by 15 10 inverse 5x by 3 plus में c ठीक है dx अकौन में 4 का स्केर माइनस में x स्केर तो यहां पे कौन सी फोर्म दिख रही है student हमें dx अकौन में a स्केर माइनस x स्केर हमने पहले भी किया है पहले वाले पार्ट के अंदर क्या होता है 1 by 2 ए लोग a plus x अकौन में a minus x प्लस में c यहां पे a की वैलू क्या है student 4 है तो यह integration 1 by 2 into में 1 by 2 a a की वैलू 4 लोग a plus x 4 plus में x 4 minus में x plus में c यह कितना आ गये हां पे 16 ना 1 by 16 लोग 4 plus x अकौन में 4 minus x प्लस में c it is the required integration of the given function ठीक है 1 by 16 लोग 4 plus x 4 minus x प्लस में c देखो कितने easy है student अगर आपको formula याद है formula भी एक बार आप rough notebook rough notebook के अंदर लिखके देखोगे तो easily याद हो जाएगे फिर direct formula best questions है second करते है evaluate the following integrals integration of dx upon under root 4x square minus 9 अब की बार under root वाले given है हमने under root वाले भी formula देखे थी ठीक है root में से x square का coefficient 1 बनाएंगे तो 4 से divide होगा फिर root से बार आएगा 2 आजाएगा 1 by 2 integration x square minus 9 by 4 इसको हम किसका whole square लिख सकते है dx upon x square minus 3 by 2 का whole square तो यहाँ पर कौन सा formula लग रहा है dx upon में under root के अंदर है under root x square minus a square यह क्या होता है student log x square x plus में under root x square minus a square plus में C ठीक है x plus में x square plus में log x plus में क्या हो जाएगा यह direct है log x plus under root x square minus में a square तो a की value यहाँ पर क्या है 3 by 2 है a की value क्या है यहाँ पर 3 by 2 उट करते हैं 1 by 2 इसका क्या जाएगा log x plus में under root x square minus a square ठीक है a square करेंगे तो 9 by 4 और plus में c 4 lc हम लेंगे 1 by 2 log इसको c1 क्या देखने है ठीक है log x plus में 4 x square minus 9 by 4 plus में c1 1 by 2 log यह यहाँ से क्या करेंगे हम root से बार आएगा तो 2 आएगा फिर lc म लेंगे 2 यहाँ पर 2 x plus में under root 4 x square minus 9 plus में c1 ठीक है यहाँ पर करेंगे इसको sol out करने पे 1 by 2 log 2 x plus under root 4 x square minus 9 यह जो 2 है मतलब कि log a y b है log a minus log b करने पे इसको complete को c लिक सकते है तो इसका integration आगया 1 by 2 log 2 x plus 4 x square minus में 9 plus में c ठीक है डारेक्ट हमने यह formula यूज गया है under root वाला second part करते है i equal to dx upon me 4 plus में x square है यानिके 2 का square plus में x square है ठीक है तो यह यहाँ पे कौन सा formula यूज होगा dx upon में under root x square plus a square वाला यह भी क्या होता है log x plus under root x square plus a square plus में c तो यह direct हो जाएगा student log x plus में under root x square plus में x square means 4 plus में c it is the required integration of the given function log x plus में under root 4 plus में x square या x square plus में 4 plus में c next part करते हैं इसका third integration of dx upon में under root 15 minus में 8 x square है ठीक है तो यहाँ पे x square का coefficient 8 है root से बार आएगा तो root 8 ही होगा ठीक है तो हमने इसमें क्या करिया 1 by root 8 भार ले लिया dx upon में under root यह क्या बढ़ गया 15 by 8 minus में x square ठीक है तो इसको अगर हम अलग-अलग करेंगे तो यह किसका root हो जाएगा root 15 upon में complete root 15 by 8 का whole square बन जाएगा ठीक है और यह क्या बन जाएगा यहाँ पे x square तो इसको हम क्या लिख सकते हैं 1 by root 8 dx upon में under root root 15 by 8 का whole square ठीक है और minus में x square तो यह कौन सा formula लग रहा है dx upon में under root a square minus x square क्या होता है student sin inverse x by a plus में c direct a square minus x square क्या हो जाएगा यहाँ पे sin inverse x by a a की value क्या है यहाँ पे root 15 by 8 है तो यहाँ पे हम put करेंगे 1 by root 8 ठीक है sin inverse x by a a क्या है root 15 by 8 और plus में c यह आगया 1 by root 8 sin inverse यह क्या आगया है ऊपर चला गया है मतलब इसको हम क्या लिख देंगे root 8 क्या होता है 2 root 2 2 root 2x upon में root 15 plus में क्या कर देंगे c और इसको root 8 भी हाँ पे हमें छोड सकते हैं ठीक है तो 1 by root 8 को लिख देंगे 2 root 2 और 8 by 15 भी हाँ पे हमें लिख सें 1 by 2 root 2 sin inverse under root 8 by 15 x plus में c ठीक है तो simply क्या किया था हमने 8 से डिवाइड किया था क्योंति x square के coefficient आगे साइन इनवर्स x by a plus में c ठीक है 1 by root 8 root 8 को क्या लिख सकते हैं 2 root 2 लास्ट पार्ट करते हैं इसका यह वाला तो यहाँ पे हमने क्या किया i equal to 1 by root 3 हमने बार लिया dx upon में x into x square minus 4 भी है न अब यह किसका फॉर्मुला होता है student यह वाला using dx upon में x into x square minus a square यह होता है 1 by a secant inverse x by a plus में किसका होता है student अगर x आगे आ जाता है इसके साथ multiply में 1 by a secant inverse x by a तो यह किसकी अंदर change हो गया a की value यहाँ पे क्या है 2 है यह 2 का square लिख सकते हैं यहाँ ठीक है 1 by root 3 1 by a करेंगे तो 1 by 2 secant inverse x by a means 2 plus में c तो यह आगे हैं यहाँ पे 1 by 2 root 3 secant inverse x by 2 plus में c it is the required integration of the given function ठीक है 1 by 2 root 3 secant inverse x by 2 plus में c ठीक है यह था हमारे पास second question next करते हैं third evaluate the following first है 3x dx upon 1 plus 2x की power 4 यह हमारे पास third user है तो यहाँ पे दिखो हमें पता है कि x की power 4 को जो इसको क्या लिख सकते हैं x square का square लिख सकते हैं ना फिर अगर x square को t put किया तो उपर इसका derivative बन रहा है x dx ठीक है तो 3 मैंने बार ले लिया x dx upon 2x की power 4 x square को t put कर दिया तो derivative 2x dx equal to dt हमें तो x dx से ही dt by 2 3 बार था ही 3 by 2 और यह dt और नीचे के बन गया 1 plus में 2t square क्योंकि x की power 4 था तो x की power 4 को x square की square लिए x square को t put किया है तो 2t square अब यह वही फॉम बन गी जो 1st और 2nd की उसंस में की है 1st वाले की उसंस में की है तो 2 से हमने डिवाइड किया 3 by 2 common लिया तो 3 by 4 यह 1 by 2 plus में t square a square plus में x square इसको a यहाँ पर क्या हो गया 1 by root 2 a क्या हो गया 1 by root 2 इसका square ठीक है a square plus x square क्या होता है 1 by a 10 inverse x y a x क्या है आपे t का function ले रखा है आपने 10 inverse 3 by a ठीक है 3 by इसको solve out करेंगे तो नीचे क्या बजेगा 2 root 2 क्योंकि 4 को लिख सकते है 2 into 2 फिर 1 2 को लिख दिया root 2 into root 2 1 root 2 cancel out हो गया है यहाँ ठीक है क्या कैसे किया है 4 को 2 into 2 by root 2 था है 3 by 2 root 2 10 inverse root 2 और लास्ट में t की जगह पे x square plus में c ठीक है इजी था बस इसमें थोड़ा सा step और बढ़ जाता है ठीक है यानि कि हमें पहले बाद एक्सराइज के अंदर इस type conditions की हैं integration वाले, put करने वाले, substitution method वाले तो वो solve करके और y form बन जाती है जो हमने वो 7 formula पढ़े थी next is second part 3x की 5 upon x की power 12 x की power 6 का square लिख दिया मैंने हमें पता है अगर x की power 6 को हम t put करते हैं तो उपर इसका derivative बनता है 6x की 5 dx equal to dt इसको 3 into 2 लिख दिया हमें तो 3x की 5 dx से ही है ना ये क्या आगी 1 by 2 into dt 1 by 2 बाहरा आगया dt upon 1 plus में ये हमने t put किया था तो 1 plus t square यानि कि dx upon 1 plus x square ये वाली form बन गई 10 inverse x का हो जाएगा 1 by 2 बाहर था ये 10 inverse x by a a यहाँ पर 1 था 10 inverse t t क्या था x की power 6 1 by 2 10 inverse x की power 6 plus में c it is the required integration of the given function 3rd करते हैं student x square minus 1 upon x square plus में 4 dx तो नीचे देखो x square plus 4 है तो उपर भी हम x square plus 4 बनाने की कोसिस करेंगे तो मैंने क्या कर दिया minus 1 को लिख दिया 4 minus में 5 नीचे वाली form बन गई x square plus 4 minus 5 upon x square plus 4 आलाग आला करेंगे तो यहाँ पर तो 1 बच गया minus 5 upon x square plus 4 1 का integration x 5 बार ले लिया x square plus a square वाली form बन गई तो यह क्या होती है 1 by 2 ठीक है 1 by x square plus a square वाली integration क्या होता है 1 by a 10 inverse x by a plus c यहाँ पर x minus 5 by 2 10 inverse x by 2 plus में c is the final integration of the given function last part करते हैं इसका fourth integration of ax cube plus bx upon x की 4 plus में c तो इसको हम क्या कर देंगे student आलग अलग डिवाइड कर देते हैं ठीक है ax cube upon x की 4 plus c plus bx upon x की 4 plus में c अब हमें दिख रहा है अगर हम x की power 4 को t पूट करते हैं तो उपर इसका derivative बन गाड़ना 4x की 3 dx बच जाएगा ठीक है तो a constant था इसको मैंने i1 कह दिया इसको i2 i1 को solve करते हैं पहले a हमने बार ले लिया x cube dx upon x की 4 plus में c नीचे बाले को t put कर दिया c को भी constant है ठीक है तो इसका derivative क्या हो गया 4x cube dx equal to dt x cube dx क्या आगया dt by 4 तो इसके अंदर put करते हैं a इसकी सगय पर dt by 4 और ये complete हमने t put किया था तो ये क्या बन गया a by 4 log t t क्या put किया था x की 4 plus में c i1 sole होके आगया हमारे पास a by 4 log x की 4 plus में c i2 क्या था bx dx upon x की 4 plus थी उपर हमें x dx जाहिए तो इसको x square का square लिख सकते हैं न फिर हम x square को t put कर देंगी 2x dx equal to dt x dx क्या आगया dt by 2 यानि कि b by 2 उपर वाला dt बन गया नीचे ये t square plus में c यानि कि dx upon x square plus a square वाला बन गया है a की value यहाँ पर क्या है a की value है root c root c का square तो वो क्या होता है b by 2 तो भार था 1 by a 10 inverse x by a ठीक है t की जगह पर हमने x square put कर दे i2 आगया b by 2 root c 10 inverse x square by root c ठीक है आगया है यहाँ पर a by 4 ये फर्स्ट थी equation ये second थी दोनों को add कर दिया a by 4 लोग x की 4 प्लस c प्लस में b by 2 root c 10 inverse x square by root c प्लस में कोई भी constant है की integration में करते हैं न हम last में तो यहाँ पर c पहले से ही था तो हमने यहाँ पर k ले लिया c की जगह पर कोई भी constant है की next करते हैं student fourth evaluate the following integrals x dx अपोन में under root a की 4 माइनस x की 4 है तो पहले हमें इसको substitution method से करना पड़ेगा फिर वो formula हमें पर use करना पड़ेगा तो इहाँ पर x dx अपोन a की 4 माइनस x की 4 फिर मैं इसको क्या लिख सकती हूँ x square का square लिख सकती हूँ x square को t put किया क्योंकि उपर इसका derivative बन गा था वो dt by 2 यानि की 1 by 2 बार dt अपोन a की 4 माइनस में t की 4 इसको a square का square लिख सकते है तो यह a square माइनस x square form होगे 1 by 2 वो direct integration क्या होता है dx अपोन under root a square माइनस में x square या x square माइनस a square यहां पर क्या हो जाएगा a square माइनस में x square sin inverse x y यह होता है यह a square माइनस x square form होगे sin inverse x y x यहां पर t है ठीक है t क्या put क्या था हमने x square तो यह आ गया 1 by 2 sin inverse x square by a square plus में c second part is student x dx अपोन में 4x की 4 माइनस में 9 ठीक है तो under root में से हम common लेगे हैं यहां पर पहले इसको x square को square लिख सकते है न उपर इसका derivative बन रहा था x square को t x dx क्या आ गया dt by 2 आ गया 1 by 2 dt upon 4t square माइनस में 9 4 हमने common लिया root से बार आएगा तो 2 आएगा 1 by 2 पहले ही था 1 by 4 हो गया dt by t square माइनस 3 by 2 का whole square अब यहां पर a क्या है 3 by 2 है ठीक है तो इसका क्या हो जाएगा 1 by 4 इसका under root के अंदर x square माइनस a square होता है लोग x plus में under root x square माइनस a square तो x plus में under root x square माइनस a square और t क्या put किया था हमने x square 2 under root 4 था नीचे LCM लिया under root से बार आए तो 2 आ गया तो LCM लेने पर 2t plus 40 square माइनस 9 by 2 plus में c 1 ठीक है 1 by 4 लोग 2t plus यह हमने इसको complete c कर दिया ठीक है 2 नीचे से अटा गया 2t plus 40 square माइनस में 9 1 by 4 लोग t की जगे पर x square x square माइनस में 9 plus में c ठीक है तो पहले हमने substitution method ची किया है फिर हमने इसमें formula यूज किया है फिर simplify LCM लेके इसको solve कर दिया थार्ड है student x square dx अपोन x की 6 plus 4 x की 6 को मैंने लिखे दिया x की 3 फिर उसका whole square क्यों लिखा है ऐसा क्योंकि अगर हम x की 3 को t put करते हैं उपर वाला उसका derivative बनता है so x square dx आगे dt by 3 1 by 3 बार आगे dt upon t square plus 4 यानिके x square plus a square form बने dx upon x square plus a square integration क्या होता है 1 by 3 लोग x plus under root x square plus a square अब t square t क्या put क्या था x की 3 so 1 by 3 लोग x की 3 plus में under root x की 6 plus 4 plus में c is the integration next करते हैं student fourth part x square dx upon में under root x की 6 minus a की 6 है तो x की 6 को हम क्या लिख सकते हैं x की 3 का square अगर फिर हम x की 3 को t put करते हैं तो उपर उसका derivative बन रहा है ठीक हमें direct दिखी जाता है कि x3 को t put किया x square dx के आगे dt by 3 integration कि इसकी अंदर से हो गया 1 by 3 बार आगे dt upon ये x की power 3 का square था तो t square minus a की 6 बन गया ठीक है इसको गया लिख सकते हैं a की power 3 का square x square minus a square वाली form हो गई 1 by 3 बार था integration इसका क्या होता है dx upon under root x square minus a square log x plus में under root x square minus a square t की जगे पे हमने last में put कर दिया 1 by 3 log x की 3 plus में under root x की 6 minus a की 6 plus में c last part है इसका under root x dx है नीचे a की 3 minus x की 3 है तो देखो नीचे x की power 3 है और उपर root वाली ट्रम है तो x की power 3 by 2 को t put कर दिया क्यों किया है? क्योंकि उपर वाला इसका derivative बन जाएगा 3 by 2 power आगे आगे एक power कम करेंगे तो x की half dx dt के इकवल हमें तो x की half dx चाहिए वो किसके इकवल आगे? 2 by 3 dt 2 by 3 dt पुट कर दिया नीचे a cube minus x cube यहाँ पर x cube करेंगे तो यह 1 by 2 उदर जाके x की power 3 क्या बन जाएगा? t square बन जाएगा तो a cube minus में t square बन गया 2 by 3 बार ले दिया dt या कोल? इसको हम किसका whole square लिख सकते हैं? अब formula बनाएगे न a square minus x square का तो यहाँ पर a की power 3 by 2 का whole square power to power multiply करेंगे तो a की power 3 बजेगा minus t square 2 by 3 बार था dx अपोन a square minus x square क्या होता है? sine inverse x by a a यहाँ पर a की power 3 by 2 plus में c 2 by 3 sine inverse t क्या था? x की 3 by 2 upon a की 3 by 2 plus में c so integration is 2 by 3 sine inverse x by a की power 3 by 2 plus में c एक पर फिर से वेको स्टूडेंट थोड़ा सा मसलोग कि इसमें हमने rational number की form में इसका यहाँ पर t put किया है x की power 3 by 2 को t put किया है क्योंकि 3 और उपर इसका under root है तो 3 by 2 power को t put कर दिया अब इसका derivative करेंगे तो उपर वाला बन रहा है root x से dx से उसकी value क्या आपने 2 by 3 dt ठीक है 2 by 3 बार ले लिया dt upon a की power 3 यानि की a square minus x square जीए तो इसको लिख दिया a की 3 by 2 का square minus में t square अभी किसका integration होता है sine inverse x by a का ठीक है last में t की जगे यापे x की power 3 by 2 so integration is 2 by 3 sine inverse x by a की power 3 by 2 plus में c next करते हैं student fifth evaluate the following integrals integration of dx upon a under root 1 minus e की power 2x ठीक है तो हमने क्या किया student यहाँ पे 1 minus e की power 2x तो अगर हम नीचे वाले को put भी करते हैं तो उपर कोई भी इसका derivative नहीं बन रहा है ठीक है तो हमने क्या किया यहाँ पे multiply numerator and denominator by e की power minus x e की power minus x numerator को भी और denominator को हमने यहाँ पे multiply कर दिया तो e की power minus x dx नीचे e की power minus x root के अंदर जाएगा तो उसका square हो जाएगा e की minus 2x इंटो में 1 minus e की 2x अंदर multiply किया तो यह बन गया under root के अंदर e की minus 2x और यह e की 2x e की power minus x को t put करती है तो उपर वाला इसका derivative बन जाता है इसलिए हमने इसको multiply और divide किया है e की power minus x को t put किया तो e की minus 2x है तो यहाँ पे क्या बन गया इसका t square बन गया इसका derivative सेम हो गया minus आ गया आगे हमें e की minus x dx नहीं वो minus dt बन गया t की जगे पे e की power minus x है पुट कर दिया यानि कि minus log e की power minus x plus e की minus 2x minus में 1 plus में c is the final integration तो थोड़ा सा आलग था कि हमने इसको e की power minus x से multiply और divide किया है क्यों किया था फिर हम आगर e की minus x को t put कर रहेंगे तो फिर उपर वाला उसका derivative बन जाएगा multiply और ये multiply numerator and denominator को e की minus x से करने के बाद ठीक है second था sin x dx upon 4 cos square x minus 1 हमें पता ने यहाँ पे कि sin x का cos x का जो differentiation होता है हो minus sin x हो जाता है तो अगर हम cos x को t put करेंगे तो minus sin x dx dt बन गया तो ये किसके अंदर चीज हो गया minus dt upon 4 t square minus 1 t square का coefficient 1 बनाएगे 4 से डिवाइड किया अंदर रूट से बार आएगा तो 2 आएगा dt upon t square minus 1 by 4 80 value यहाँ पे 1 by 2 है तो नीचे dx upon अंदर रूट x square minus a square यहाँ पे हमें इसका integration करेंगे minus 1 by 2 वो होता है लोग x plus में x square minus a square यहाँ पे 4 lc में रूट से बार आएगा सकते हैं minus 1 by 2 वोग t क्या पुट क्या था cos x plus में 4 cos square x minus 1 plus में c डारेक्ट दिख रहा था अगर हम यहाँ पे cos x को पुट करेंगे तो उपर वाला इसका derivative बनेगा next part करते है student third integration of 2 की पावर x dx अपॉन में 1 minus 4 to the power x 4 to the power x को 2 की पावर x का square लिख सकते हैं ठीक है 2 का square के power x लिख सकते हैं ठीक है तो हमने क्या क्या है 2 की पावर x को t put कर दिया वो क्या होता है 1 की पावर x का 1 की पावर x इंटु में log x इंटु में dx equal to dt तो यहां पे हमें 2 की पावर x dx सी है dt by log 2 तो यह किसके अंदर change हो गया 1 by log 2 log 2 यह तो dt बन गया 1 minus में यह t square बन गया 1 minus में यह क्या बन गया t square 1 by log 2 यह किसका integration होता है dx upon a square minus x square sine inverse x का फिर i equal to 1 by log 2 sine inverse x के t क्या put किया था 2 की पावर x plus में c यह क्या आगा इसका final integration next करते है student fourth sine 2x cos 2x upon 9 minus में cos की 4 2x तो अगर यहां पे देखो इसको a square 3 का square लिख दिया अगर मैं नीचे वाले cos square 2x को t put करते हूं तो उपर वाला उसका differentiation बन रहा है इसका differentiation क्या आजाएगा 2 cos 2x cos का क्या होता है minus sine 2x 2x का क्या हो गया 2 into me dx equal to dt हमें उपर क्या चाहिए यह आगया यहां पे multiply करने पे minus 4 sine 2x cos 2x into me dx equal to dt हमें उपर यह चाहिए sine 2x cos 2x dx उसकी चपह पे क्या लिख सकते है minus dt y 4 नीचे बन गया 3 का square minus t square यानि कि यह square minus x square यह किसका formula होता है sine inverse x by e minus 1 by 4 sine inverse t क्या put किया था हमने cos square 2x by 3 plus me c next करते है student easy का fifth part integration of sine x plus cos x upon under root sine x cos x तो हम यहाँ पे formula बनाएगे root 2 से multiply root 2 से divide ठीक है root 2 से divide कर दिया तो यह sine 2x का formula बन गया ठीक है लेकिन इहाँ पे उपर sine x plus cos x dx है तो यह किसका derivative होता है cos x या sine x minus में cos x का हो जाएगा उपर वाला तो नीचे वाले को sine x minus cos x बनाने की कोशिस करेंगे ठीक है sin square x plus cos square x यह बन गया यहाँ पे sin x minus cos x का whole square ठीक है अब हमने sin x minus cos x को t पूट किया तो उपर वाले इसका derivative बन रहा था तो यह किसके अंदर change हो गया root 2 बार था dt upon 1 minus t square a square minus x square क्या हो गया sin inverse x by e root 2 sin inverse t क्या पूट किया formula बनाने के लिए क्योंकि उपर जो derivative है sin x plus cos x वो किसका derivative होता है यहाँ पे sin x minus cos x का तो नीचे sin x और cos x की form में हमें बनाता है तो यहाँ पे मैंने यह क्या कर दिया root 2 sin x cos x 1 add कर दिया 1 subtract अब यह किसका whole square बन गया है यहाँ पे sin square x plus cos square x मैंनस में 2 a b sin x minus cos x का whole square अब इसको t put के आउपर वाला इसका derivative बन गया डारेक्टा की हमने इसका formula यूज कर दिया sin inverse x by a वाला last part है इसका under root cos x minus 10 x cos x को लिख दिया cos x by sin x under root के अंदर ही इसको under root sin x by cos x lc m लिया sol करने पे नीचे तो under root के अंदर है गया उपर ये complete बन गया under root sin x cos x cos minus में sin इस type की form बन बन गया अब root 2 से multiply root 2 से divide अब ये जिसका derivative होता है नीचे हमें y बनाने की कोसिस करनी है तो यहाँ पे हमने क्या 1 add कर दिया 1 subtract ये किसका whole square अब अगर इसको t पूट करेंगे तो उपर वाला इसका derivative बन रहा है ऐसा ही बन गया ये किसांस ठीक है तो root 2 तो बाहर था dt upon t square minus 1 x square minus a square का जो integration होता है log x plus x square minus a square root 2 log t क्या पूट के अथा sin x plus cos x under root के अंदर sin x plus cos x का whole square minus 1 plus में c इसको solve out किया a square plus b square plus में 2 a b minus में 1 ये तो cancel out हो गया 1 से 1 2 sin x cos x बचा 2 sin x cos x क्या होता है sin 2 x तो answer आगया root 2 log sin x plus cos x plus under root sin 2 x plus में c तो इसमें हमने आलग-आलग इसको code को cos by sin 10 को sin by cos लिखने पे LC उ लेने पे ये वाली form बन गए और ये इसे type की form थी root 2 से multiply root 2 से divide आगे इसको इस तरह से हमने solve कर दिया so integration is root 2 log sin x plus cos x plus under root sin 2 x plus में c next करते हैं student 6th कुसंस और ये हमारा last कुसंस evaluate the following integrals integration of cosecant square x upon 1 minus में code square last है ये 6th है तो अगर हम इस डारेक्ट दिख रहा है न student codex का जो derivative होता है minus cosecant square codex को t put किया minus cosecant square x dx उपर वाला इसका derivative बन गया integration change हो गया minus dt upon 1 minus t square a square minus x square किसका होता है minus 1 by 2 a a की value यहाँ पे क्या है 1 है log a plus x upon a minus x plus में c a square minus x किया होता है log a plus x upon a minus x plus में c एकी जगह पे last में हमने put कर दिया integration आ गया minus 1 by 2 log 1 plus cosec upon 1 minus cosec plus में c second part था dx upon cos square plus 2 sin square x हमने क्या किया इसको numerator और denominator को यहाँ पे cos square x से divide कर दिया ठीक है तो 1 by cos square x secant square x नीचे 1 plus में 2 sin square by cos square 10 square अब easily हमें दिखरा है कि 10 को put करेंगी तो उपर वाला इसका derivative है 10x को t put किया तो उपर वाला इसका derivative integration change हो गया dt upon 1 plus में 2t square हमने 2 यहाँ पे बाहर लिया ठीक है तो कि इस square का coefficient 1 बनाएंगे तो यह बन गया t square plus 1 by 2 ठीक है यानिकी ax square plus a square a है यहाँ पे 1 by root 2 a क्या है 1 by root 2 तो यहाँ पे 1 by 2 इंटू x square plus a square का integration 1 by a tan inverse x by a तो यह बन गया यह root 2 बज़े है यहाँ पे 1 by root 2 tan inverse यह root 2 उपर से लगए root 2 t plus c अब t की जगे पे हमने क्या put कर दिया यहाँ पे 10x 1 by root 2 tan inverse root 2 tan x plus में c क्या है इसका integration last part करते हैं dx upon 4 sin square x plus 5 cos square अगर इस टाइब का कोई भी function हमें given है तो आपे हम cos square x से numerator or denominator को divide करते हैं फिर 10x को put करेंगे तो उपरवाला उसका derivative बन जाएगा ठीक है तो यहाँ पे क्या बन गया secant square x नीचे 4 tan square x plus में 5 10x को t put किया उपरवाला derivative dt upon 4t square plus 5 4 हमने बाग लिया dt upon x square plus a square a की value है यहाँ पे root 5 by 2 root 5 by 2 का 1 square x square plus a square यह क्या बन गया 1 by 4 बाग था 1 by 8 10 inverse x by यह तो यह इसको solve out करने पे 1 by 2 root 5 10 inverse यह 2 उपर चलागा है 2t by root 5 plus में c t की जगे पिलास में put कर दिया 1 by 2 root 5 10 inverse 2 10 x upon me root 5 plus में c ok student यह थी exercise हमारी 9.4 जो complete हो गई है थोड़े से last वाले questions थोड़े से length ही जरूर थे लेकिन easy थी पहले हमने उनको simplify किया है last में वो formula लगाए है जो हमने starting में किये थे 6 या 7 formula जो थे उनका use कर गई तो I hope आपको यह exercise clear होगी अगर किर्पी आपको कहीं doubt है तो comment करके पूछ सकते हूँ next video में हम करने वाले हैं 9.5 exercise thanks everyone झाले हैं झाले हैं झाले हैं